नमस्कार and welcome to you all India affairs. मैं हूं विकास। दोस्तों, ब्रिक्स समिट खत्म हो चुका है और अब G20 Summit की तैयारी चल रही है और ये हम सभी के लिए बहुत ही बड़ी बात है क्योंकि G20 Summit भारत में होने जा रहा है। दोस्तों, अभी अभी आपने देखा कि ब्रिक्स समिट जो हुआ उसमें रसिया के जो प्रेसिडेंट है पुतिन, वो नहीं पहुंचे थे और बताया जा रहा है कि पुतिन भारत भी नहीं आएंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे कि पुतिन ब्रिक्स समिट में क्यों नहीं पहुंचे। चलिए, ब्रिक्स समिट की बात अलग है, लेकिन G20 तो भारत में हो रहा है और रशिया और भारत एक मित्र है, फिर पुतिन भारत क्यों नहीं आएंगे, आइए जानते हैं। दोस्तों, आपने देखा कि साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में ब्रिक्स समिट हुआ जिसमें सारे ब्रिक्स कंट्री शामिल हुए थे पुतिन को छोड़कर। इसका कारण ये था कि जो साउथ अफ्रीका है वो आईसीसी का पार्ट है, यानी कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का हिस्सा है साउथ अफ्रीका, और आईसीसी ने वारंट जारी किया हुआ है पुतिन को अरेस्ट करने का। तो अगर पुतिन साउथ अफ्रीका आते तो हो सकता था कि उन्हें अरेस्ट कर लिया जाता। ये इतना आसान नहीं है, लेकिन फिर भी साउथ अफ्रीका के ऊपर एक प्रेशर होता कि पुतिन को अरेस्ट करना ही पड़ेगा। लेकिन गाइस, ये तो साउथ अफ्रीका की कहानी है, पर भारत में तो ऐसा कोई प्रेशर नहीं है क्योंकि हम आईसीसी का पार्ट नहीं है और पुतिन तो हमारे मित्र है, इस नाते हम तो चाइना से अच्छा स्वागत करेंगे पुतिन का। फिर पुतिन क्यों नहीं आ रहे हैं भारत? दरअसल गाइस, कल एक न्यूज़ सामने आई। दोस्तों, आपको बता दें कि 9 और 10 सितंबर को भारत में G20 Summit होने जा रहा है और इसकी भव्य तैयारी की जा रही है। G20 Summit की तैयारी कैसी चल रही है, कैसी हो रही है और अब तक क्या हो चुका है, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आप हमारे इस वाले वीडियो को देखें। इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नाउ आप ये आर्टिकल देख सकते हैं, Russian president Vladimir Putin not to attend New Delhi G20 summit. Russia के द्वारा जो कारण बताया जा रहा है वो ये है कि रशियन स्पोक पर्सन ने बताया कि पुतिन का जो फोकस है स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन पर है। गाइस, आपको तो पता ही होगा कि रूस यूक्रेन वॉर अभी भी चल रहा है और रूस का कहना है कि वो स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन को अंजाम देने वाले हैं। गाइस, यहाँ पर आपको एक चीज़ बताते चले कि रूस यूक्रेन वॉर का जो युद्ध है इसके दौरान भारत ने हमेशा ये कोशिश की है कि इन दोनों में बैलेंस बना रहे। और गाइस, अब तो लोग ये भी बोल रहे हैं कि पुतिन दो दिन के लिए अगर भारत जाएंगे तो कम से कम दो दिन रूस यूक्रेन वॉर को आराम मिलेगा। लेकिन ये चीज़ अब सामने आ रहा है कि पुतिन भारत भी नहीं आएंगे क्योंकि गाइस G20 में सारे वेस्टर्न कंट्री शामिल होंगे और इन सारे कंट्री ने पुतिन पर काफ़ी हैवी सेंसेक्स लगाया है for its invasion of Ukraine. आपको बता दें गाइस कि ये सेकेंड G20 Summit होगा जिसमें पुतिन अटेंड नहीं करेंगे। इससे पहले पिछले साल इंडोनेशिया में जो G20 Summit हुआ था उसमें भी पुतिन नहीं पहुंचे थे। और जहां तक मुझे याद है 2014 का जो G20 Summit था उसमें भी पुतिन सम्मिलित नहीं हुए थे। अब अगर जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट की सुने तो जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स का मानना है कि पुतिन उन सारे इंटरनेशनल इवेंट में शामिल नहीं होंगे जिसमें वेस्टर्न लीडर्स शामिल होंगे। गाइस, आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं कि दो दुश्मन देश जब आमने सामने होंगे तो ऐसे में क्या ही मीटिंग होगी, हो सकता है बात और बिगड़ जाए, इसलिए पुतिन नहीं आ रहे हैं। लेकिन एक और बड़ा कारण है जिसके वजह से पुतिन शामिल नहीं होंगे G20 Summit में, और वो है सिक्योरिटी इशूज। बताया जा रहा है कि पुतिन अपने देश में ही अपने सिक्योरिटी को लेकर चिंतित हैं। अभी रसिया की हालत बहुत ही खराब है गाइस। पुतिन की सिक्योरिटी बहुत ही ज्यादा बढ़ा दी गई है क्योंकि लगभग पूरी दुनिया रसिया के खिलाफ है यूक्रेन वॉर को लेकर, और यही सब रीजन है जिसकी वजह से पुतिन भारत नहीं आएंगे। ऐसे में एक सवाल आता है कि रसिया को रिप्रेजेंट कौन करेगा।
क्योंकि रसिया जी ट्वेंटी का एक हिस्सा है। रिपोर्ट तो ये बता रही है कि रसिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं सरगई लेवरल, वो रसिया को रिप्रेजेंट कर सकते हैं G20 Summit में। बताया ये भी जा रहा है कि रसिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो पहले बांग्लादेश जाएंगे, क्योंकि आपने देखा होगा कि बांग्लादेश और रसिया के बीच का जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छा चल रहा है। रीजन ये है कि यूएसए ने बांग्लादेश पर दबाव बनाया है क्योंकि वहाँ की जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, शेख हसीना ने उसका यूज अपने ओपोजिशन पार्टी के लिए किया है, इसलिए यूएसए और बांग्लादेश का जो संबंध है वो ठीक नहीं चल रहा है। इसलिए रसिया और बांग्लादेश फ्रेंड बनने वाले हैं, क्योंकि आज के डेट में यूएसए रूस का भी दुश्मन है। लेकिन गाइस यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जी ट्वेंटी। दोस्तों जी ट्वेंटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे देश के लिए। इस चीज को मैं फिर से एक बार बता रहा हूँ कि इसकी तैयारी बहुत ही खास तरीके से चल रही है। दिल्ली के प्रगति मैदान में जो न्यू मंडपम बना है उसमें G20 Summit की भव्य तैयारी चल रही है। अगर आपने अब तक ये वीडियो नहीं देखा है तो आप इस वीडियो को जरूर देखिए कि मंडपम में G20 Summit की तैयारी कैसी चल रही है। एंड I hope कि गाइस आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, समझ आई होगी। अगर आप ऐसे ही लेटेस्ट जानकारी जानना चाहते हैं जियो पॉलिटिकल से रिलेटेड या फिर ऑल इंडिया अफेयर्स से रिलेटेड, तो आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।